हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। मैं हूँ मिताली। आज मैं अपना कहानी SLS story में दिखाने जा रही हूँ। SLS stories में तो रोज़ ही न्यू न्यू कहानी आते हैं, लेकिन ये कहानी टोटली रियल है, मेरा ज़िंदगी का कहानी है। तो फिर शुरू करती हूँ। मेरा नाम तो मिताली मैं पहले ही बोल चुकी हूँ। मेरा नया नया शादी हुआ, 2 साल हुआ मेरा शादी का, लेकिन मेरा घर में थोड़ा प्रॉब्लम शुरू हो गया, वो है फिनेंशियल प्रॉब्लम। 2 महीना पहले मैं अपने हस्बैंड को बोली, सुनिए ना जी, आपका परेशानी मैं समझ गई, मुझे पता चल गया आपका सैलरी आधा हो गया, इसीलिए आप बहुत परेशान हैं।
तो मैं क्या करूं, इस बात का ढिंढोरा पीटूं, सबको जा जाकर बताऊं मेरा सैलरी कम हो गया, कम हो गया।
आप बुरा मत मानो, मैंने आपका दिल दुखाने के लिए ये बात नहीं कही। मेरा बोलने का मतलब है मैं भी अब कुछ करना चाहती हूँ, दोनों मिलकर कमाएंगे, कोई परेशानी नहीं होगा।
अब तुम काम ढूंढना शुरू करोगे? यही मेरा नसीब में लिखा था। सब बोलेगा देख देख बीवी का पैसा का खाता है।
सबका बातें छोड़ो जी, आप सिर्फ हम दोनों के बारे में सोचिए। सब हम लोगों के लिए क्या करेगा? अभी का कोई आके हम लोगों को पैसा देगा? नहीं ना। तो फिर आप चुप रहिए, मैं अपना डॉक्यूमेंट्स लेकर कल ही इंटरव्यू देने के लिए जा रही हूँ, आप परेशान मत हो।
ठीक है, जैसे तुम्हारी मर्जी।
घर का सामने ही एक ऑफिस में मुझे जॉब मिल गया था, सैलरी भी अच्छा ही था। कुछ दिन तो अच्छा ही चल रहा था, लेकिन एक दिन क्या हुआ आप लोग देखिए।
मिताली जल्दी जाओ, तुम्हें बॉस बुला रहा है।
ओके, मैं आ रही हूँ। May I come in sir? आपने मुझे बुलाया?
Yes yes, please have a seat. Hi Mitali, मैं तुम्हारा काम से बहुत इम्प्रेस हूँ। मैं तुम्हारे प्रमोशन के बारे में सोच ही रहा था।
Oh thank you very much sir.
तुम इतनी स्मार्ट हो, इतनी खूबसूरत हो, कुछ डिफरेंट ड्रेस पहनो।
मैं कुछ समझी नहीं सर, एक्चुअली मैं साड़ी में ही कंफर्टेबल हूँ, इसीलिए।
साड़ी पहनना है तो शिल्पा शेट्टी का तरह पहनो, ऐसा साड़ी पहन के क्यों आती हो?
सर आपका एक प्रोजेक्ट अभी तक पेंडिंग है, मुझे कंप्लीट करके आपको देना है, क्या मैं जा सकती हूँ?
समझ गया, तुम्हें मेरा बात अच्छा नहीं लग रहा है, तो फिर प्रमोशन मिलना मुश्किल है।
बॉस का बातें सुन के मैं तो फुल्ली समझ गई उसका इंटेंशन क्या था, इसलिए मैं बहुत परेशान थी और मैंने अपने हस्बैंड को भी कुछ नहीं कहा। अगर वो सुनेगा तो बोलेंगे जॉब छोड़ दो, और ये जॉब मेरे लिए बहुत इम्पोर्टेंट भी है, लेकिन मैं क्या करूँ। कुछ दिन बाद देखिए क्या हुआ।
उस दिन काम का प्रेशर बहुत ज़्यादा था, सभी घर चला गया, सिर्फ मैं ही बाकी थी।
मिताली, तुम अभी तक घर नहीं गई?
यस सर, वो एक्चुअली प्रोजेक्ट अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ, इसलिए मैं बहुत परेशान हूँ। ये कंप्लीट करके ही मैं चली जाऊँगी।
Wow, you are looking so attractive.
हाँ वो सर, आपने ही तो कहा था कुछ अलग पहन के आओ, इसीलिए।
वेरी गुड मिताली, ये सब काम काज छोड़ दो और मेरा साथ कॉफ़ी पीने चलो। तुम मुझे ऐसे ही खुश करो, मैं भी तुम्हें प्रमोशन दे दूंगा।
बट सर, मेरा हस्बैंड का 2-3 बार कॉल आ चुका है, मुझे जल्द से जल्द घर जाना है, वो मेरा वेट कर रहा है।
ये मौका भी हाथ से निकल गया, लेकिन मैं मिताली को छोड़ूंगा नहीं।
मैं अपना बॉस का इरादा से परेशान हो गई, इसलिए मैंने सोच लिया अब मुझे कुछ करना ही है, जॉब चला जाए तो चला जाए, कोई परवाह नहीं। मिताली, हम लोग कहाँ जा रहे हैं? तुम तो कुछ बता ही नहीं रहे हो, और आज तो तुम्हारा छुट्टी भी है, मेरा भी छुट्टी था, दोनों एक साथ घर में ही टाइम पास करते। चुपचाप चलिए, मुझे किसी का घर जाना है और वो भी आपको लेकर।
क्या बात है मिताली, तुम अचानक मेरे घर पे क्यों आ गए?
आज संडे है, मैंने सोचा आप घर पे ही रहेंगे, इसलिए मैं अपनी हस्बैंड को लेकर आ गई। वो एक्चुअली मेरे हस्बैंड को ना बहुत अच्छे से साड़ी पहनाना आता है, मुझे भी पहना देता है, और आपका वाइफ तो अच्छे से साड़ी नहीं पहनी, इसीलिए वो एकदम शिल्पा शेट्टी की तरह अभी उनको साड़ी पहना देगा।
What rubbish, तुम ये क्या बोल रही हो?
अरे अरे, अब इतना गुस्सा मत होइए, ये तो शुरुआत है। अब मैटर है प्रमोशन का। आपकी बेटी को भी तो प्रमोशन मिलने वाला है ना, वो भी तो बड़ी डॉक्टर नहीं बनने वाली है। तो फिर मैंने सोचा उनको भी बोल देंगे प्रमोशन के लिए क्या क्या करना ज़रूरी है अपने बॉस यानी उनका बड़ा डॉक्टर का साथ। उनका बॉस को खुश करने के लिए कैसे कैसे कपड़ा पहन के जाना पड़ेगा, और आपको तो पता ही है कैसा कपड़ा पहनने से बॉस लोग खुश होता है। आप प्लीज़ ऐसे ही कपड़ा अपनी बेटी को खरीद कर देना, और ये भी अपनी बेटी को सिखा देना बॉस को खुश करने के लिए उनका साथ टाइम पास भी करना चाहिए और कभी-कभी उनका बिस्तर भी गर्म करना चाहिए।
गेट आउट! तुम्हारा हिम्मत कैसे हुआ मेरे सामने मेरा फैमिली के बारे में ये सब बातें करने का?
आपका फैमिली फैमिली, लेकिन मैं भी एक फैमिली से बिलोंग करती हूँ, मेरा भी एक फैमिली है, उसका कोई तो वैल्यू ही नहीं है।
मिताली, I am sorry, तुम अपने जगह सही हो, मैं बहुत शर्मिंदा हूँ।
मुझसे और रहा नहीं गया था मैम, इसीलिए मैं ये कदम उठाई। Thank you very much मुझे समझने के लिए।
अरे वाह मिताली, तुमने तो आज बहुत बड़ा काम किया, तुम बहुत ब्रेव हो। I am proud of you. बहुत खूब किया तुमने मिताली, तुम्हारा तरह अगर हर लड़की ऐसी करेगी तो फिर ये सब उल्टा सीधा बॉस लोग सीधा हो जाएगा। लेकिन मुझे लगता है ये जॉब तुम्हारा हाथ से गया और कल से उस ऑफिस में तुम्हें जाने का ज़रूरत भी नहीं।
मुझे पता है, इसलिए अभी हम लोग घर जाके डिनर करेंगे, फिर दोनों एक साथ मूवी देखेंगे, फिर कल देर से उठेंगे और न्यू जॉब सर्च करेंगे। ओके? सच कहूँ आप लोगों से, मेरा जॉब करने का दिल उठ गया, इसलिए मैं और न्यू जॉब नहीं ढूंढी। मैं पास में ही एक स्कूल में पढ़ाती हूँ और कुछ बच्चे को लेकर घर में ट्यूशन करती हूँ। मैंने अपना बॉस के साथ सही किया या गलत किया, आप प्लीज़ कमेंट में मुझे बताना और इस SLS stories को सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल को ऑल में प्रेस कर देना। जैसे ही हम लोग कोई न्यू स्टोरीज छोड़े वो आपका पास पहुंच जाएगा तुरंत। तो फिर आज के लिए इतना ही। Good night my friends.